Hello student, welcome to our YouTube channel ICSE math. हमने स्टार्ट कर रखा है भाई चैप्टर फाइव, ठीक है, जिसके हम अभी तक सी वर्कशीट पे आए हुए थे, ठीक है। सी वर्कशीट के अभी तक हमने कितने क्वेश्चन किए? अभी पांच क्वेश्चन किए थे, आज क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे, ठीक है। इससे प्रीवियस भी हमने कई चैप्टर किए हैं भाई, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हर एक चैप्टर से रिलेटेड हमने प्लेलिस्ट बनाई हुई है अभी, ठीक है। कुछ बच्चों को वीडियोस नहीं मिलती हैं कई बार, ठीक है, तो वहां से आप देख सकते हो, हर एक चैप्टर की आपको वीडियो मिल जाएंगी। देखिए अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टार्ट करते हैं, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर आपको क्या दिया, let xi is equal to, जहां पर x आपका वो नेचुरल नंबर है, क्या है, x जो भी वैल्यू होगी वो सभी नेचुरल नंबर होगी आपकी, is a factor of 144, और जो नेचुरल नंबर होगा वो आपका फैक्टर होगा 144 को, या फिर आप सीधा सीधा बोल सकते हो कि वो नंबर जो 144 को डिवाइड कर दे, ठीक है भाई। तो स्टार्ट करते देखो, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जाई सेट हो गया, ए हो गया, बी और सी, ठीक है भाई, ये सारे के सारे सेट आपको बनाने पड़ेंगे यहाँ पर, और फिर उनका कॉम्प्लीमेंट हो गया, यूनियन हो गया, इंटरसेक्शन हो गया, ये सारी चीजें निकाल के दिखानी है, ठीक है। तो सबसे पहले सेट बनाते हैं हम जाए भाई यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ जाए सेट। देखिए भाई जाए सेट में कौन सा लेंगे जो 144 को डिवाइड कर सकते हैं। एक तो पहले वन आ जाएगा भाई, वन डिवाइड करेगा, टू भी कर सकता है, इवन नंबर है, ठीक है। थ्री करेगा इसको, थ्री करके देख लो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू बचे, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री भी कर देगा भाई इसको, ठीक है, थ्री कर देगा, फोर भी कर देगा, फोर के टेबल में आएगा भाई, सिक्स भी कर देगा, एट भी, एट के बाद नाइन देखिए करेगा कि नहीं करेगा भाई, नाइन से नाइन वन जा नाइन बच जाएंगे कितने भाई, फाइव फिफ्टी फोर, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, नाइन भी कर देगा तो यहाँ पे नाइन भी लिख देंगे हम, ठीक है भाई। नाइन के बाद हमारा कितना, इसको देखो ट्वेल्व कर पाएगा कि नहीं, ट्वेल्व वन जा वन तो बच गए टू, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेल्व भी कर देगा भाई, ठीक है। ट्वेल्व के बाद आप क्या कर दोगे भाई, यहाँ पर सिक्सटीन कर लो, सिक्सटीन भी कर लेगा, ठीक है। ट्वेल्व के बाद सिक्सटीन को करोगे तो सिक्सटीन नाइन जा वन सिक्सटी फोर्टी फोर होता है भाई, ठीक है, सिक्सटीन भी कर देगा। सिक्सटीन के बाद देखो भाई एटीन के टेबल में भी आता है ये, एटीन के बाद ट्वेंटी फोर में भी आएगा भाई, ठीक है। ट्वेंटी फोर के बाद यहाँ पर भाई ये थर्टी सिक्स में आएगा, ठीक है। थर्टी सिक्स के बाद फोर्टी एट में आता है, फोर्टी एट के बाद सेवेंटी टू और लास्ट आ जाएगा भाई वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर के टेबल पर भी आएगा, ठीक है। तो ये सारे नंबर हो जाएंगे आपके जाय के, ठीक है, यानी कि ये इसके सारे फैक्टर होंगे भाई। जाय सेट यानी कि यूनिवर्सल सेट आपका बन चुका है। अब आपने बनाना है ए सेट, बी सेट और सी सेट। अब ए सेट देखिए, ए सेट के अंदर क्या बोला आपको, एक्स बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से, वही चीज लिखी है। अब यहाँ पर 24 के फैक्टर बताने हैं, वो टेबल जो वो नंबर या वो डिजिट जो 24 को डिवाइड करे, ठीक है भाई। तो देखिए क्या बनेगा, वन टू थ्री कर देगा, हाँ भाई फोर, ठीक है, फाइव नहीं करेगा, सिक्स कर देगा, सेवन नहीं एट कर देगा भाई, ट्वेंटी फोर को एट थ्री से ट्वेंटी फोर, एट के बाद टेन नहीं करेगा, ट्वेल्व कर देगा, ट्वेल्व के बाद ट्वेंटी फोर, ठीक है भाई। तो यहाँ पर आपका ट्वेंटी फोर है जो वो फैक्टर आ जाएंगे, ठीक है भाई। ये हो जाएगा आपका ए सेट। ए के बाद बनाना है बी सेट आपने। अब ठीक है भाई। बी सेट क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर बी सेट हो जाएगा 36 के फैक्टर, यानी कि जो 36 को काट सके। देखिए यहाँ पे वन हो जाएगा, टू, थ्री भी काट देता है, फोर भी, फोर के बाद फाइव तो काटेगा नहीं, सिक्स काट देगा, सेवन भी नहीं काटेगा, एट भी नहीं काटेगा, नाइन कर देगा भाई, ठीक है। नाइन फोर जो थर्टी सिक्स होता है, नाइन के बाद देखिए टेन इलेवन ट्वेल्व कर देगा, ठीक है भाई। ट्वेल्व के बाद देखिए thirteen fourteen fifteen sixteen, sixteen to the thirty, ये तो नहीं होगा, थर्टी टू होता है, सेवनटीन भी नहीं, एटीन हो जाएगा भाई, एटीन टू द थर्टी सिक्स। और एटीन के बाद कौन सा आएगा, एटीन के बाद डायरेक्ट हम थर्टी सिक्स से लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि बीच में कोई ऐसा है ही नहीं टेबल जो इसको कट कर सके। तो ये हो जाएगा अभी आपका बी सेट। अब लास्ट सेट बचा सी बनाना, ये रहा हमारा सी सेट। सी सेट क्या है भाई, जो 48 को डिवाइड कर सके, ठीक है। तो सी सेट ले लेते हैं हम जो 48 को करे। वन तो आएगा भाई, टू भी आएगा, थ्री भी आ जाएगा, ठीक है, फोर भी आ जाएगा, फाइव नहीं आएगा भाई, सिक्स देख लो, सिक्स एट जो फोर्टी एट होता है, सिक्स आ जाएगा, ठीक है, तो सिक्स भी आ गया। सिक्स के बाद एट सिक्स जो फोर्टी एट हो जाएगा भाई, नाइन पे जाएगा, नाइन पे नहीं जाएगा भाई, टेन पे भी नहीं, ट्वेल्व पे जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व लिख देंगे। ट्वेल्व के बाद देखिए और किस पे जाएगा ये, ट्वेल्व के बाद थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन पे चला जाएगा भाई, ठीक है, सिक्सटीन थ्री जो फोर्टी एट होता है ना, तो सिक्सटीन पे चला गया। सिक्सटीन के बाद एटीन पे जाएगा, नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर पे चला जाएगा भाई डायरेक्ट, कितने पे जाएगा, ट्वेंटी फोर पे, ठीक है। और ट्वेंटी फोर के बाद सीधा किस पे जाएगा, ये फोर्टी एट पे चला जाएगा भाई आपका, ठीक है, ये चला गया आपका फोर्टी एट पे। तो ये बन जाएंगे इसके फैक्टर। तो हमने यहाँ पर सभी के जितने भी फैक्टर्स थे, सेट थे, universal set, A set, B set, C set, सभी निकाल लिए हैं। और यूनिवर्सल सेट एक ऐसा सेट होता है जो सभी सेट को कंटेन करता है। तो अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये सारे एलिमेंट्स इसके अंदर पक्का मिलेंगे आपको, ठीक है। तो ये आपका जो बना है यूनिवर्सल सेट है, ये बाकी सेट। अब इन्हीं का यूज करके हम आगे निकालेंगे ए का कॉम्प्लीमेंट, बी का, सी का और बाकी जितने भी पार्ट्स दिए हैं यहाँ पर, ठीक है भाई। तो देखिए फर्स्ट पार्ट क्या बोला आपको यहाँ पे। तो फर्स्ट पार्ट करने के लिए आपको सबसे पहले ए सेट पे आना है, क्योंकि आपको क्या निकालना है, ए कॉम्प्लीमेंट निकालना है ना भाई। तो ए कॉम्प्लीमेंट, मैंने कॉम्प्लीमेंट आपको क्या समझाया था, जितने भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं, जिस भी सेट का कॉम्प्लीमेंट पूछा है उसके एलिमेंट्स को छोड़कर बाकी सभी लिखने होते हैं भाई आपको यूनिवर्सल सेट से, ठीक है। तो देखिए ए का कॉम्प्लीमेंट यानी कि ए एलिमेंट, ए सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट है सभी को छोड़ दो यूनिवर्सल सेट में और उनको लिख लो बचों को। देखो इसमें वन है, वन छोड़ दो, टू छोड़ दो, थ्री छोड़ दो, फोर सिक्स एट, एट के बाद नाइन दिया भाई यहाँ पर, नाइन नहीं है, नाइन लिख लो, ठीक है। तो आपका एक तो आ जाएगा नाइन, नाइन के बाद देखिए नाइन के बाद ट्वेल्व है, यहाँ पे ट्वेल्व है, सिक्सटीन नहीं है भाई, सिक्सटीन लिख लो, एटीन लिख लो, ठीक है। कौन कौन सा लिख लोगे, सिक्सटीन लिख लोगे भाई, एटीन लिख लोगे, एटीन के बाद आपका ट्वेंटी फोर दिया, बट यहाँ पे ट्वेंटी फोर है वो नहीं लोगे आप, और बाकी सारे लिख दो ये thirty six forty eight, thirty six forty eight, forty eight के बाद कितना भाई सेवेंटी टू, वन फोर्टी फोर, ठीक है भाई। तो ये आपने सारे एलिमेंट्स लिख देने हैं भाई। यहाँ पर ही हो जाएगा आपका ए का कॉम्प्लीमेंट। वापस बता रहा हूँ एक बार, कॉम्प्लीमेंट क्या था। कॉम्प्लीमेंट में क्या होता है, जो भी सेट का कॉम्प्लीमेंट आपको बोला है उस सेट के एलिमेंट्स को छोड़ देना आपने यूनिवर्सल सेट में से, यानी कि वो एलिमेंट नहीं लेने हैं और उनके अलावा बाकी सारे ले लेने हैं। जैसे one two three four six eight था, यूनिवर्सल सेट में से मैंने सारे एलिमेंट छोड़ दिए, बाकी लिख लिए, ठीक है। ऐसे बी के अंदर करेंगे भाई। अब बी सेट बनाते हैं यहाँ पे। बी के अंदर देखो भाई, बी में आपका one two three four six, one two three four six छोड़ देना है। सिक्स के बाद एट ले लेना भाई, एट नहीं ना यहाँ पे, तो एट ले लो भाई यहाँ पर। एट के बाद अब देखिए एट ले लिया हमने, यहाँ पे नाइन है तो नहीं लेंगे, ट्वेल्व है नहीं लेंगे, सिक्सटीन ले लेंगे भाई, सिक्सटीन नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर सिक्सटीन ले लेंगे। उसके बाद देखिए सिक्सटीन के बाद यहाँ पर एटीन है नहीं लेंगे, ट्वेंटी फोर ले लेंगे भाई, ट्वेंटी फोर नहीं है, ठीक है, ट्वेंटी फोर ले लेंगे। ट्वेंटी फोर के बाद थर्टी सिक्स है वो है इसमें, वो नहीं लेंगे भाई, फोर्टी एट ये तीनों ले लेंगे, बाकी बचे हुए फोर्टी एट, सेवेंटी टू और वन फोर्टी फोर, ये हो जाएगा आपका बी का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है भाई। ऐसे सेम टू सेम सी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है, इसके अंदर भी सभी एलिमेंट्स को छोड़ देना है, बाकी बचे हुए ले लेने हैं। One two three four six, one two three four से तो पहले छोड़ना ही है, एट भी है भाई, ठीक है, नाइन नहीं है तो नाइन लिख लेंगे, पहले क्या लिख लेंगे, नाइन लिख लेंगे भाई, ठीक है। नाइन के बाद देखिए ट्वेल्व है, सिक्सटीन है, ठीक है, ट्वेंटी फोर है भाई उसके अंदर, लेकिन सिक्सटीन के बाद एटीन नहीं है यहाँ पे, ठीक है, तो एटीन लिख लेंगे यहाँ पे नाइन के बाद, ठीक है। उसके बाद एटीन के बाद देखिए ट्वेंटी फोर है, लेना नहीं है भाई, ठीक है, थर्टी सिक्स है, ले लो, ठीक है, थर्टी सिक्स ले सकते हो आप। उसके बाद यहाँ पर देखो फोर्टी एट दिया आपको और ये फोर्टी एट है, ठीक है, ये नहीं लोगे आप, सेवेंटी टू और वन फोर्टी फोर ले लोगे, ठीक है, तो सेवेंटी टू और वन फोर्टी फोर आपने यहाँ पे ले लेना भाई, ठीक है। तो ये आपको हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट किसका, सी का कॉम्प्लीमेंट, यानी कि सी के अंदर जितने भी एलिमेंट्स है सभी को छोड़कर आपने कौन से लिए भाई एलिमेंट्स, सी डैश यानी कि सी कॉम्प्लीमेंट में सी के छोड़कर बाकी सारे के सारे जाए, यानी कि यूनिवर्सल सेट से ले लेने आपने, ठीक है भाई। उसके बाद करते हैं यूनियन। अब ए यूनियन बी, यानी कि आपको ए और बी दोनों सेट को मिलाकर लिखना है जितने भी एलिमेंट्स होंगे। वन टू थ्री फोर सिक्स तो है, रिपीट नहीं करना होता, आपको पता है यूनियन के अंदर हम रिपीट नहीं करते हैं भाई, जो सेट एक बार आ जाता है वही लेंगे। तो वन टू थ्री फोर और सिक्स तो आपने लेना ही है, ठीक है, सिक्स तक दोनों में सेम है। एट नाइन ट्वेल्व लेंगे, अब क्या लेंगे, eight nine twelve, eight nine twelve, ठीक है भाई, एट भी ले लिया, नाइन भी ले लिया, ट्वेल्व भी ले लिया। उसके बाद eighteen twenty four thirty six, eighteen twenty four और थर्टी सिक्स, ठीक है भाई। तो ये सेट भी आपने ले लेने हैं यूनियन के अंदर। तो इस तरीके से आपने निकालना था कौन सा भाई, ए यूनियन बी को निकालना था यूज करके दोनों के दोनों सेट को, ठीक है। अब अगले वाला देखिए फिफ्थ पार्ट इसका, बी यूनियन सी बोला है।
बी और सी को निकालना भी, ठीक है, यहीं पे कर देता हूं मैं बी यूनियन सी। तो बी यूनियन सी में क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर बी और सी में से वन टू थ्री फोर सिक्स तो, तो सेम है, ठीक है भाई, वन टू थ्री फोर सिक्स ये तो सेम थे। सिक्स के बाद देखिए अब एट नाइन ट्वेल्व, क्या लिखोगे, एट नाइन ट्वेल्व सेम है, ठीक है। बाकी मैं इस साइड लिख रहा हूँ कोमा डाल के, ठीक है, कोमा डाल दिया। ट्वेल्व के बाद सिक्सटीन एटीन ट्वेंटी फोर, क्या लिखोगे, सिक्सटीन एटीन ट्वेंटी फोर, ठीक है भाई, थर्टी सिक्स और फोर्टी एट, थर्टी सिक्स और फोर्टी एट, ये मैंने ये लिख दिया पूरे का पूरा भाई यहाँ पर बी यूनियन सी, ठीक है। अब आपने कौन सा करना है यहाँ पर, ये वाला ए यूनियन सी का, ये मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है भाई, ए यूनियन सी, ये अभी ये वाला है, ठीक है। ए और सी में वन टू थ्री फोर सिक्स तक तो सेम है भाई, ठीक है, एट और ट्वेल्व, ट्वेल्व तक सेम है दोनों में, ठीक है। One two three four six, six के बाद भाई एट भी है और ट्वेल्व भी है, ठीक है। One two three four six eight और ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद देखिए भाई यहाँ पे ट्वेल्व के बाद आ जाएगा आपका यहाँ पर सिक्सटीन है, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, सीधा सिक्सटीन के बाद ट्वेंटी फोर है, तो सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर लोगे आप, सिक्सटीन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर के बाद देखिए भाई सिक्सटीन हो गया, ट्वेंटी फोर हो गया, और उसके बाद यहाँ पे फोर्टी एट है डायरेक्ट, क्या है फोर्टी एट, और ये हो जाएगा आपका ए यूनियन सी भी हो गया भाई, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए अब करते हैं हम इंटरसेक्शन भाई। अब इंटरसेक्शन वालों में क्या होता है हमारा, जो एलिमेंट सेम होता है सिर्फ वही लिखते हैं और जो सेम नहीं होता वो नहीं लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। ए इंटरसेक्शन बी, ए और बी का कॉम्प्लीमेंट है भाई, ठीक है। तो ए आपका क्या है यहाँ पर, ये रहा, वहां पे ये रहा ए आपका, और बी कॉम्प्लीमेंट क्या है ये रहा। तो दोनों में कॉमन एलिमेंट ढूंढिए पहले तो। देखिए भाई यहाँ पर एट है, बी कॉम्प्लीमेंट से उठाते हैं हम, एट है यहाँ पे, देखिए एट है भाई बी में, बी में एट नहीं है तो नहीं लेंगे भाई, ठीक है। बी में नहीं, सॉरी ए में देखना, ए में एट है, ए है भाई एट, ठीक है। ए और बी कॉम्प्लीमेंट है ना, बी कॉम्प्लीमेंट में से और ए में से लेना आपने जो जो सेम एलिमेंट है, ठीक है। तो एट है, इसमें भी एट है तो ले लेंगे भी एट, ठीक है, कॉमा। उसके बाद सिक्सटीन, ए में देखो भाई सिक्सटीन नहीं ले सकते। उसके बाद ट्वेंटी फोर देखिए भाई यहाँ पर बी कॉम्प जो हमारा ए है उसके अंदर ट्वेंटी फोर है कि नहीं है, ये रहे ए ट्वेंटी फोर है भाई, तो ट्वेंटी फोर भी ले लेंगे। उसके बाद फोर्टी एट ये तो है ही नहीं अगले वाले तो उसमें, ठीक है भाई ए में तो ये नहीं लेंगे, सिर्फ ये दो ही कॉमन आएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक है भाई, ए और बी कॉम्प्लीमेंट में से लिए मैंने ये। उसके बाद करते हैं अभी यहाँ पर बी और सी कॉम्प्लीमेंट, बी में से और सी कॉम्प्लीमेंट में से कौन कौन से सेम आएंगे। देखिए बी एलिमेंट ये रहा और सी ये रहा। सी कॉम्प्लीमेंट देखिए पहले नाइन एटीन थर्टी सिक्स, अब आपने किस में देखना है ये सी कॉम्प्लीमेंट का बी में, बी में देखना भाई नाइन है, ठीक है, तो नाइन लिख देंगे भाई, ठीक है। एटीन थर्टी सिक्स है इसमें, एटीन और थर्टी सिक्स भी अभी लिख दो, एटीन और थर्टी सिक्स, ठीक है। थर्टी सिक्स के बाद seventy two one forty four, B में देखो ये है नहीं है भाई सेवेंटी और ये इतने बड़े बड़े नंबर, तो यहीं पे खत्म। तो बी इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट आपका ये आ जाएगा। अब देखो बचा माइनस वाले भाई, सी माइनस ए करते हैं पहले, ये वाला करते हैं solve, C minus A ninth part है इसका।
देखो भाई पहले आपको सी में से ए माइनस करना है, सी में से ए माइनस करना है, यानी कि जो जो नंबर एलिमेंट सेम है वो कट जाएंगे, ठीक है। माइनस करना सीखा था हमने, वन है वन कट गया, टू है टू कट गया, थ्री भी कट गया, फोर सिक्स एट ट्वेल्व तक सारा कट गया भाई, ठीक है। बचा क्या यहाँ पर, अब बचा यहाँ पर सिक्सटीन, ठीक है, और ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर कट गया अभी, और क्या बचा फोर्टी एट, तो ये बचेंगे अपने सी सेट के अंदर, ठीक है। तो ये आ जाएगा माइनस ऐसे करना है, ठीक है। उसके बाद अब करते हैं यहाँ पर ए माइनस में बी इंटरसेक्शन सी। देखो भाई बी इंटरसेक्शन सी हमने निकाला कहीं पे, B intersection C, B intersection C complement तो निकाला है, बट बी इंटरसेक्शन सी नहीं निकाला हमने, ठीक है। तो उसको निकालना पड़ेगा अभी आपको, ठीक है, बी इंटरसेक्शन सी निकालना पड़ेगा। तो पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर बी इंटरसेक्शन सी निकाल लेते हैं। बी और सी में क्या कॉमन है, देखो भाई बी और सी में क्या क्या कॉमन है, one two three four six eight twelve, one two three four six, six तक तो सेम है भाई, ठीक है। तो मैं जो जो सेम है वो लिख लेता हूँ पहले, one two three four six, six तक तो सेम है, ठीक है। अब और क्या लेंगे यहाँ पे इंटरसेक्शन में, कॉमन वाले ले लिए हमने सिक्स तक, बी और सी में सिक्स तक तो सेम है। उसके बाद एट यहाँ पर नहीं है भाई, ठीक है, ट्वेल्व है, ट्वेल्व ले लेंगे भाई, कॉमन है जो जो वो वो ले लेंगे, इंटरसेक्शन में कॉमन लेते हैं ना, ट्वेल्व ले लिया। उसके बाद सिक्सटीन नहीं है भाई, कॉमन नहीं लेंगे, ट्वेंटी फोर नहीं है, नहीं लेंगे, फोर्टी एट भी नहीं है, बस यही चीज़ कॉमन थी तो ये लेंगे भाई इसका, ठीक है, यहीं तक ही होगा ये कॉमन लेने वाला। उसके बाद अब करते हैं भाई माइनस वाला, क्या करते हैं अब सोल्व करेंगे, ए में से आपको माइनस करना है ये वाला, ठीक है, ये नंबर माइनस करने हैं, यानी कि ए में देखो one two three four six, six तक तो सारे माइनस हो गए, ठीक है। अब और क्या बचे हैं, एट इसमें नहीं है भाई तो एट ले लेंगे, ठीक है, कॉमा ट्वेल्व है इसमें तो ट्वेल्व कट जाएगा, ट्वेंटी फोर नहीं है तो ट्वेंटी फोर, तो क्या आ जाएगा आंसर भी आपका एट कॉमा ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपका एक क्वेश्चन नंबर है जो सिक्स कंप्लीट हो जाएगा, बिल्कुल ही सिंपल है। हमने क्या किया, सिर्फ माइनस किया इसके अंदर, यूनियन किया, इंटरसेक्शन किया, कॉम्प्लीमेंट, जो जो चीजें अभी तक सीखी है ना सारी यूज हुई है इसके अंदर, ठीक है। तो जिसको बेसिक कंसेप्ट्स वाली वीडियो जिसने नहीं देखी है वो भी देख लो इसकी, ठीक है भाई। और बाकी हमारे जो क्वेश्चन है ट्राई करो इसको, ठीक है, तो अच्छे से आ जाएगा आपको, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इनकी, क्योंकि इसमें कई बार हम इतने सारे नंबर होते हैं तो मिस्टेक कर देते हैं, तो ध्यान से करना होगा आपको, ठीक है भाई। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं भाई। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर सेवन कर रहे हैं हम वो सिक्स के ही रेफरेंस से है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला है, consider the sets in the question number six. Question number six में जो हमने सेट का यूज किया भाई वही मैंने लिखे हैं, जो भी क्वेश्चन नंबर सिक्स प्रीवियस किया था ना उन्हीं का यूज किया हमने यहाँ पर। बोला क्या निकालने के लिए, whether the following given statement is true और फॉल्स। हमने जो ये स्टेटमेंट्स दिए हैं पता लगाना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। तो देखो भाई यहाँ पर आपका जो यूनिवर्सल सेट है वो दिया है A B C, B union C और सी डैश, यानी कि सी का कॉम्प्लीमेंट। ये हमने सारे के सारे सेट ले लिए इनके यूज के हिसाब से। तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं भाई, ए का अगर हम इंटरसेक्शन करें किसके साथ भाई, बी यूनियन सी के साथ, तो वो किसके इक्वल होगा भाई, ए के इक्वल होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर भाई, अब आपका ए क्या है, यहाँ पर ए देख लो, ये रहा सेट, ठीक है। उसके बाद बी यूनियन सी कौन सा है, ये वाला भी बी यूनियन सी। इन दोनों का इंटरसेक्शन करते हैं, देखते हैं कौन कौन सा सेट मिलता है यहाँ पर, इसका और इसका इंटरसेक्शन करेंगे भी, ठीक है। तो देखो इंटरसेक्शन क्या होता है, जो जो सेम सेम होते हैं, देखते हैं वन ले सकते हैं, टू ले सकते हैं, three four six eight, eight तक तो लेंगे भाई, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ एट तक। इसका जो सेट हमारा A intersection B union C का मैं क्या ले रहा हूँ, इंटरसेक्शन ले रहा हूँ। तो one two three four six eight तक तो आ जाएगा, one two three four six eight, ठीक है भाई। उसके बाद एट के बाद देखिए यहाँ पर ट्वेल्व है और ट्वेंटी फोर है, ट्वेल्व है और ट्वेंटी फोर है, यस ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर है। तो देखिए भाई जब हमने इनका इंटर इंटरसेक्शन किया दोनों का, ठीक है, तो ये एलिमेंट्स आए अपने। क्या ये एलिमेंट्स ए ही है? तो देखिए ए के सारा सेट ही तो ए वापस, ठीक है, तो यही आ जाएगा ए वापस। तो इसलिए हम यहाँ पर बोलेंगे कि ये हमारा जो स्टेटमेंट है ये क्या है, ट्रू है भाई, ठीक है, ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगा अपना। नेक्स्ट देखिए अब A is a proper subset of C, जो ए है हमारा वो प्रॉपर सबसेट होगा सी का। देखो one two three four six eight, one two three four six eight, twelve भी है भाई यहाँ पर, ठीक है, और ट्वेंटी फोर भी है यहाँ पर, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा भाई, ये प्रॉपर सबसेट हो जाएगा। लेकिन प्रॉपर सबसेट का मतलब क्या होता है कि सारे एलिमेंट सेम ना हो, कोई एक ऐसा एलिमेंट भी हो जो ना हो उसके अंदर। देखो भाई यहाँ पर ट्वेंटी फोर तो बट यहाँ पर फोर्टी एट नहीं है, बिल्कुल सेम नहीं है दोनों एक दूसरे के साथ। That's why we can say that कि हमारा जो ये सेट है प्रॉपर सबसेट है। तो ये क्या हो जाएगा भाई, आपका स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा, ठीक है, ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगी। अब देखते हैं बी हमारा सबसेट होगा सी का, क्या बी हमारा सबसेट है सी का या नहीं। अब देखिए बी हमारा ये रहा, क्या ये सी का सबसेट है, चेक करते हैं, वन टू थ्री फोर सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा भाई आपका नाइन आ जाएगा, ठीक है, बी और सी नाइन आ जाएगा, ठीक है, और ट्वेल्व है, उसके बाद हमारा एटीन नहीं है, थर्टी सिक्स है। अब देखो भाई बी हमारा सबसेट होगा सी का, ये नहीं हो सकता क्योंकि इसके एलिमेंट सेम ही नहीं है सारे के सारे, हमने चेक किए। देखो नाइन इसमें है, इसमें नहीं है कहीं, ठीक है, यहाँ पर एटीन है, यहाँ पर एटीन नहीं है पूरे में कहीं सी में, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है क्योंकि सारे एलिमेंट आने चाहिए था ना उसके अंदर, तभी तो वो हमारा ट्रू होता, बट अब फॉल्स है, ये सारे एलिमेंट नहीं है, दैट्स वाई. अब बोल रहा है कि ए और इंटरसेक्शन सी करोगे आप, सी का कॉम्प्लीमेंट, सी के कॉम्प्लीमेंट का इंटरसेक्शन ए के साथ करते हो तो आपके एलिमेंट फाइव आएंगे, यानी कि दोनों का इंटरसेक्शन कर लो, कोई भी एलिमेंट सेम नहीं आएगा, ये बोल रहे हैं। चेक करते हैं, चलो ए और सी का कॉम्प्लीमेंट, ए ये है, सी है, चेक करो कि दोनों के अंदर कोई एलिमेंट सेम है या नहीं है। Nine eighteen thirty six, nine eighteen thirty six नहीं है भाई, सेवेंटी टू है तो है ही नहीं कुछ भी, तो सेम नहीं है तो फाइव ही आएगा ना, कोई भी एलिमेंट नहीं आया तो फाइव आएगा। तो इट मीन्स यहाँ पर जो हमारे स्टेटमेंट दी है ये ट्रू है भाई, क्या है ये ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगा और आपका क्वेश्चन नंबर जो सेवन है कंप्लीट हो जाएगा। सिंपल है भाई, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर एट करते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर एट में देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको यहाँ पर सेट दिए ए बी सी और आपको क्या करना है, वेरीफाई करना है कि बी यूनियन सी इक्वल हो सकती है क्या सी यूनियन बी के। ऐसे ही है हमारे, ठीक है। इसके कुछ पार्ट्स हैं, पहले हम ये पार्ट करेंगे, इसके बाद इसके नेक्स्ट पार्ट करेंगे। तो देखिए फर्स्ट पार्ट क्या दिया आपका कि बी यूनियन सी। देखो पहले हम क्या करेंगे, इसको लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड लेंगे, ठीक है। पहले लेफ्ट हैंड साइड करते हैं भाई, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में क्या होगा आपका, ये वाला करना आपने, ठीक है। तो देखो बी यूनियन सी करना, बी और सी की यूनियन, तो क्या होगी भाई बी यूनियन सी, यहाँ पर बी यूनियन सी निकाल लेंगे पहले। तो बी और सी को देखो, ए है, बी है, सी है, लिख देते हैं बी एलिमेंट ए बी सी, ठीक है। ए बी सी के बाद फिर ई है दोनों में, ठीक है भाई। उसके बाद फिर क्या है, ई के बाद जी है, एफ है, ठीक है, एफ और जी। तो अगर आप बी यूनियन सी करते हो तो आपका ये आएगा भाई A B C E F G, ठीक है। अब आपने क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड होगी, अब राइट हैंड साइड ले लेनी है आपने, फ्रॉम राइट हैंड साइड। अब आप क्या करोगे, सी यूनियन सी यूनियन बी करोगे, ठीक है। पहले सी लोगे आप, सी में से देखो कौन कौन से एलिमेंट अभी यहाँ पर बी है और ए है, ठीक है। तो बात तो एक ही बनेगी ए बी, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, ई एफ और जी, सेम ही एलिमेंट रहेंगे। तो देखो चाहे ऐसे यूनियन कर लो चाहे इसको पीछे से यूनियन कर लो, ठीक है। बोथ साइड में क्या रहेगा भाई, दोनों एलिमेंट सेम ही रहेंगे। देखो A B C F G, A B C E F G, ठीक है। तो आपका क्या होगा ये भाई, ये स्टेटमेंट होगी जो आपकी क्या हो जाएगी, वेरीफाई हो जाएगी, यानी कि बी यूनियन सी है जो आपका सी यूनियन बी के इक्वल होगा भाई, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट है यहाँ पर इंटरसेक्शन करना भी आपको, ठीक है। तो इसमें भी पहले लेफ्ट हैंड साइड लेंगे भाई, तो क्या करेंगे, बी इंटरसेक्शन सी निकाल लेंगे। अगर दोनों में देख लो भाई क्या कॉमन है, ए तो कॉमन है नहीं, बी कॉमन है, या ई ए भी नहीं है कॉमन, बी भी नहीं है, ई कॉमन है भाई। इसमें क्या कॉमन है, एक तो ई कॉमन आएगा, ठीक है। ई के अलावा देखो एफ है इसमें नहीं है, जी है इसमें, एस है भाई, तो जी कॉमन आएगा, ई और जी कॉमन आया भाई, ठीक है। फिर राइट हैंड साइड से करते हैं भाई, ठीक है, जिसमें सी इंटरसेक्शन बी करेंगे। तो पहले सी के एलिमेंट लिखेंगे भाई, यहाँ पर बी भी नहीं है कॉमन, ई भी नहीं है, ई आ जाएगा यहाँ पे, जी आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो कौन सा है, ई और जी, ठीक है भाई। तो दोनों एलिमेंट ही सेम आए हैं भाई, ठीक है। जैसे प्रीवियस में किया वैसे इसमें किया हमने, दोनों एलिमेंट सेम आया, तो इट मीन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई आपका, ये ट्रू हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा कि बी इंटरसेक्शन सी हमारा इक्वल होगा सी इंटरसेक्शन बी के, ठीक है भाई। अब थर्ड पार्ट देखते हैं, इसका थर्ड पार्ट में क्या करना आपको, A union B union C दिया आपको, ठीक है। तो पहले ए का और यूनियन करते हैं बी यूनियन सी। पहले तो यहाँ पे बी यूनियन सी हम निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पर बी यूनियन सी निकाला था ना हमने, A B C E F G. इसी को वापस अगर मैं क्या करूँ, ए के साथ कंबाइन करूँ, क्या करूँ इसको ए के साथ कंबाइन करूंगा तो देखो ए क्या था अपना, A B C D E था, है ना। इसमें बस A B C D E, D नहीं है इसके अंदर, क्या नहीं है भाई, बाकी सारा सेम हो जाएगा। तो राइट हैंड साइड से लिखता हूँ मैं, लेफ्ट हैंड साइड से लिखता हूँ, फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड, तो अपने पास क्या आ जाएगा भाई, सेम टू सेम आ जाएगा, बस इसमें डी लगा देंगे। क्या लगा देंगे, क्योंकि इसमें डी ही है, बाकी तो सारा सेम है, ए बी सी और ई बी है, ई बी है, डी है इसमें, तो क्या लिख जाएगा भाई, A B C D E, A B C D E F G, ठीक है भाई। अगर आपको इस साइड से ऐसे करोगे तो आपका ये आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं राइट हैंड साइड से, फ्रॉम राइट हैंड साइड से, तो पहले ए यूनियन बी निकालना होगा आपको, क्या निकालना होगा, ए यूनियन बी निकालना होगा, फिर आप उसको सी के साथ यूनियन करोगे, ठीक है। तो ए यूनियन बी निकालते हैं, ए और बी में A B C D E, A B C D E G आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा भाई, A B C D E और जी, ठीक है भाई। तो ये आ जाएगा A B C D E G. उसके बाद अब इसको यूनियन करते हैं सी के साथ। सी के अंदर क्या है देखो, सी के अंदर एफ बी है, B E G F B है ना। तो अगर हम करें ए यूनियन बी का यूनियन सी के साथ, तो हमारा यहाँ पर A B C D E F G भी आ जाएगा, एफ भी आ जाएगा भाई यहाँ पे, ठीक है। तो देखो ये वाला पार्ट और ये वाला राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों के दोनों क्या भाई, A B C D E F G, A B C D E F G, ठीक है, दोनों ही सेम आई है। तो इट मीन्स हमारा ये भी क्या हो जाएगा भाई, वेरीफाई हो जाएगा आपका। तीनों पार्ट हमने इस तरीके से वेरीफाई किए, ठीक है। नेक्स्ट वाले पार्ट करते हैं इसके, वो भी सेम टू सेम आपने वेरीफाई करना है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट करते हैं इसके। नेक्स्ट पार्ट में देखो फोर्थ पार्ट के अंदर आपको क्या बोला है, बोला है कि ए का इंटरसेक्शन करना आपने बी इंटरसेक्शन सी के साथ, और पता लगाना है कि ए का इंटरसेक्शन बी के साथ करे और उसका इंटरसेक्शन सी के साथ, क्या वो बोथ इक्वल होंगे या नहीं। तो पहले ए का इंटरसेक्शन करते हैं बी इंटरसेक्शन सी के साथ। तो पहले आपको बी इंटरसेक्शन सी निकालना पड़ेगा भाई, तो लेफ्ट हैंड साइड से आपको पहले बी इंटरसेक्शन सी निकालना होगा। तो देखिए बी और सी में क्या कॉमन है भाई, यहाँ पर ए सी ई जी, यहाँ पर ई बी है भाई और जी बी है, ठीक है। तो इन दोनों का इंटरसेक्शन आएगा ई और जी, ठीक है। बाकी इसमें ए सी है, इसमें नहीं है भाई ए सी, ठीक है। उसके बाद अब ए के साथ इंटरसेक्शन करते हैं बेस का, तो A intersection B intersection C क्या होगा भाई आपका, देखिए ई जी का इंटरसेक्शन करते हैं इसके साथ, तो ई तो है यहाँ पर, जी नहीं है भाई कहीं पे भी, तो आपका इसका आंसर आएगा ई, ठीक है। अब राइट हैंड साइड लेते हैं भाई, राइट हैंड साइड में आपको ए इंटरसेक्शन बी करना है भाई, क्या करना है, ए इंटरसेक्शन बी पहले, तो ए और बी का इंटरसेक्शन देखिए क्या आएगा आपका, ए और बी में, ए और बी में यहाँ पर ए सी ई जी है, यहाँ पर ए सी ई है भाई, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा ए सी ई। उसके बाद इसका इंटरसेक्शन करेंगे किसके साथ भाई हम, सी के साथ। सी में देखिए अब ए सी ई में से क्या है भाई, ए सी तो है नहीं, ई तो ई है सिर्फ, तो आपका इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा भाई यहाँ पर देखिए ए इंटरसेक्शन बी के साथ अगर मैं इंटरसेक्शन करूँ सी का तो आपको ओनली ई आएगा, क्या आएगा भाई ई। अब देखिए यहाँ पर भी ई था, यहाँ पे ई भी था, तो दोनों इक्वल है भाई ये, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, left hand side is equal to राइट हैंड साइड, ठीक है अभी तो आपका ये वेरीफाई हो जाएगा यहाँ पर, बहुत इक्वल आई है ना दोनों साइड, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो फोर्थ पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है भाई। फिफ्थ पार्ट करते हैं। देखो फिफ्थ पार्ट में आपको क्या दिया है यहाँ पर, ए का यूनियन करें अगर हम बी इंटरसेक्शन सी के साथ, तो पहले बी इंटरसेक्शन सी हमने निकाला था अभी यहाँ पे, देखो बी इंटरसेक्शन सी लिख देते हैं यहाँ पे from left hand side, B intersection C हमारा कितना आया था भाई, ई जी आया था, कितना आया था, ई और जी। अब उसका हमने क्या करना है, यूनियन करना है भाई किसके साथ, बी इंटरसेक्शन सी के साथ। तो देखिए ए को इसके साथ यूनियन करूंगा मैं, ए ठीक है बी सी डी ई और जी लग जाए, क्या लग जाएगा यहाँ पे लगा दूंगा मैं A B C D E और साथ में जी भी आ जाएगा भाई, ठीक है, A B C D E G, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब राइट हैंड साइड में देखिए आपको क्या दिया है, ए यूनियन बी और ए यूनियन सी दोनों का अगर इंटरसेक्शन करूं मैं, अब ए यूनियन बी हमने नहीं निकाला अभी अभी तक, हाँ नहीं निकाला, तो ए यूनियन बी निकाल लेते हैं पहले फ्रॉम राइट हैंड साइड से। ए यूनियन बी करेंगे अगर हम तो क्या होगा अपना, देखो भाई ए यूनियन बी में क्या होगा, यहाँ पर अपने पास, यहाँ पे चलिए ए और बी के, ए सी ई जी है, ए सी ई जी नहीं है बस ऊपर वाले में, ठीक है, बाकी सारा लिखना पड़ेगा आपको। तो क्या हो जाएगा भाई आपका ये A B C D E और जी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ए यूनियन सी करना है, ए यूनियन सी। अब देखिए ए यूनियन सी में क्या होगा, सी में क्या है बी ई एफ जी, तो यहाँ पर ए बी सी तो है ही है भाई, ई बी है, ठीक है, एफ और जी आ जाएगा, पूरा आ जाएगा A B C D E F G, क्या आ जाएगा भाई A B C D E F G. अब देखिए अब करते हैं दोनों का इंटरसेक्शन, ए यूनियन बी का इंटरसेक्शन करना आपने ए यूनियन सी के साथ, ठीक है भाई। तो क्या आएगा दोनों में से, देखिए A B C D E G तो है, एफ नहीं है बस इसमें, ठीक है, तो आपका आ जाएगा A B C D E और जी। अब ऊपर देखिए ये आया आपका और ये answer A B C D E G दोनों सेम है ना, तो राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड आपकी इक्वल हो जाएगी भाई, आर एच एस हमारा इक्वल हो जाएगा एल एच एस के लेफ्ट हैंड साइड के, और ये आपका प्रूव हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं लास्ट पार्ट पे, इसके देखिए क्या बोला है, ए है जो हमारा वो सिंपल है और इंटरसेक्शन करना बी यूनियन सी के साथ। बी यूनियन सी देखिए आपने निकाला होगा अभी अभी, बी यूनियन सी हमने निकाला कहीं पे, बी यूनियन सी नहीं निकाला अभी, बी यूनियन सी निकालना पड़ेगा आपको। तो बी यूनियन सी हमने नहीं निकाला, देखिए बी और सी के बीच में बी ई एफ जी और ए सी ई जी, तो ए सी ए बी सी आ जाएगा यहाँ पे। पहले तो देखो मैं सेम सेम लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, ए बी सी डी तो है नहीं बी और सी में, ठीक है, तो ई आ जाएगा सिर्फ ई एफ जी, ठीक है भाई। तो आ गया इसका यूनियन। अब इसको ए के साथ इंटरसेक्ट करेंगे अगर हम, किसको, बी यूनियन सी को, तो आपका क्या आएगा अभी आंसर देखिए, ए के साथ इंटरसेक्ट करना है, ए बी सी और ई आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ए बी सी और ई, क्योंकि यही सी सेम है इसमें, ए बी सी और ई, ठीक है भाई, यही चीज सेम है ना, ए बी सी और ई, डी तो आएगा नहीं, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वाला, अब इसका राइट हैंड साइड ले लेते हैं भाई। राइट हैंड साइड में क्या भाई, ए इंटरसेक्शन बी आपका यहाँ पर क्या है, ए इंटरसेक्शन बी लिया था भाई हमने कहीं पे, ए इंटरसेक्शन बी, हाँ ये रहा, ए इंटरसेक्शन बी निकाल लो हमने, ये रहा ए इंटरसेक्शन बी क्या भाई आपका यहाँ पर ए सी ई है, क्या है, ए इंटरसेक्शन बी आपका ए सी ई, ठीक है भाई, तो ये आपका इंटरसेक्शन दिया है यहाँ पर ए सी ई। उसके बाद देखिए A intersection C, A C हमने निकाला भाई कहीं पे, ये रहा ए यूनियन है भाई, तो इंटरसेक्शन देखो निकाला कहीं नहीं निकाला है, तो हमको और निकालना पड़ेगा भाई ए इंटरसेक्शन सी। देखिए क्या होगा भाई आपका यहाँ पर, ए और सी में क्या कॉमन है, B E F G, B है ई है, बस यही चीज़ कॉमन है भाई ना, इसमें एफ है ना जी है, ठीक है, बी ई कॉमन है बस सिर्फ, तो बी ई लिखेंगे बी ई। अब करना इन दोनों का यूनियन, यानी कि ए इंटरसेक्शन बी का यूनियन करना किसके साथ, ए इंटरसेक्शन सी के साथ। तो देखिए ए बी और ये आ जाएगा ई सी ई, ठीक है भाई, जी तो आएगा नहीं इसमें कुछ, ठीक है। तो क्या रहा भाई आपका ए बी सी ई, और यहाँ पर भी देखिए सोल्व किया था ऊपर ए बी सी ई दोनों सेम आए ना, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, left hand side is equal to right hand side, और यहाँ पे आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है। बिल्कुल ही सिंपल है भाई, इंटरसेक्शन और यूनियन कर रहे हैं हम यहाँ पे, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। आप प्रैक्टिस करोगे तो अच्छे से सीख लोगे इसको, ठीक है भाई। तो क्वेश्चन नंबर एट तक ही करेंगे आज, बाकी के नेक्स्ट क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। यहाँ तक जो भी कोई डाउट या प्रॉब्लम आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी हमारी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट को शेयर करें ताकि उनकी भी एग्जाम और मैथ में हेल्प हो सके, ठीक है भाई। Thank you.